Assalamualaikum, good morning, good afternoon and good evening. कैसे हैं प्यारे प्यारे व्यूअर्स? आज मैं आप सभी के लिए इस मौसम में बनने वाली बहुत ही मज़ेदार और इंस्टेंट रेसिपी लेकर आई हूँ। आज हम बनाएंगे करेले, वो भी एक स्पेशल तरीके से, बिल्कुल हटकर ये रेसिपी है। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और ट्राई करने के बाद मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी। तो चलिए देख लेते हैं इसको हमने कैसे बनाया है। तो मैंने यहाँ पर लिए हैं 3 बड़े साइज़ के करेले और इनको मैं अब पीलर की हेल्प से पील कर लूँगी। आप चाहें तो इनका जो ऊपर की स्किन होती है उसको बिना निकाले भी इसको बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर इसको छीलने के लिए, पील करने के लिए पीलर का यूज़ किया है और फिर सभी करेले को हम ऐसे ही पील कर लेंगे। तो देखिए ये आसानी से पील हो चुके हैं, सभी को हमने ऐसे ही पील कर लिया है। अब हम चलते हैं इसको कटिंग की तरफ। तो अब हम इसको करेंगे कटिंग। तो इसको बीच में से हमें ऐसे नाइफ़ की हेल्प से कट करना है और एक करेले में से हमें लंबे लंबे स्लाइसेस, 4 स्लाइसेस करने हैं, जैसे कि मैं कर रही हूँ। तो जितने भी करेले आपके पास है सबको ऐसे ही कर लें और फिर इसे हम एक बोल में ऐड करेंगे। बोल में ऐड करेंगे हम 1 टीस्पून नमक और इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे 2 बड़े चम्मच के हिसाब से, कि जो नमक है वो सारे करेले में आ जाए और करेले के अंदर तक नमक चला जाए और जितना भी करेले का कड़वापन है वो सारा निकल जाए। तो मैं इसे आधे घंटे के लिए रख देती हूँ ढककर और फिर आधे घंटे बाद मैं अच्छे से इसे पानी में अच्छे से वॉश करूँगी, जिससे जिसका इतना कड़वापन है वो सारा निकल जाएगा। तो अब लिया मैंने कढ़ाई, कढ़ाई में ऐड किया है मैंने मस्टर्ड ऑयल और करेले को मैंने आधे घंटे बाद अच्छे से वॉश कर लिया था। बिल्कुल सारे नमक को मैंने स्क्वीज़ कर दिया था, दबा दबा कर मैंने इसे वॉश किया है। अब सिंपली हम ऑयल में इसको करेंगे फ्राई, एक एक स्लाइस को, और हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक इसे हम दोनों साइड से ऐसे ही फ्राई करेंगे। तो अगर हम फ्राई करके बनाते हैं इस करेले को तो इस सब्ज़ी में जो करेले का फ्लेवर है वो बहुत ही अमेजिंग आता है। और हमने इसे नमक डाल कर रखा था तो इसका ऑलमोस्ट जो कड़वापन होता है करेले का, बिटर फ्लेवर होता है, वो भी निकल जाएगा। तो इसकी साइड को चेंज करते हुए इसे गोल्डन ब्राउन करेंगे और जब ये हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो हम इसको बाहर निकाल लेंगे। तो मैं ये रेसिपी बना रही हूँ 3 करेले में। तो देखिए सभी गोल्डन ब्राउन हो गए थे। अब उसी ऑयल में हम ऐड कर देंगे 1 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और 1 मिनट तक इसे भूनेंगे और फ्लेम को मीडियम कर देंगे। हाई फ्लेम पर इसे नहीं भूनेंगे, मीडियम फ्लेम पर हम इसे भूनेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे हम सौंफ 1 टीस्पून, 1 टीस्पून ज़ीरा, 1 टीस्पून राई, 1 टीस्पून कलौंजी और हाफ टी स्पून के करीब मैंने यहाँ पर लिया है हींग। और इन सभी को भी हम 1 मिनट तक ऑयल में ऐसे ही फ्राई करेंगे। याद रखिएगा फ्लेम को हमें मीडियम रखना है, हाई फ्लेम पर इसको भुनाई नहीं करना है, नहीं तो आपके जो ये मसाले हैं और जो इंग्रेडिएंट इसमें ऐड किए हैं वो सारे जल जाएंगे। तो देखिए हमने इसको फ्राई कर लिया है 1 से 2 मिनट तक और अदरक लहसुन का जो रॉ स्मेल है वो भी ऑलमोस्ट निकल चुकी है। इसकी भुनाई काफ़ी अच्छे से हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हरी मिर्चें। तो मैंने यहाँ पर 4 से 5 हरी मिर्चें ली हैं जिन्हें बीच में से कट कर लिया था। इसे भी हम 1 से 2 मिनट तक इसमें फ्राई करेंगे। और इसमें ऐड करेंगे अब हम 2 मीडियम साइज़ के लंबे लंबे स्लाइसेड में मैंने अनियन को कट कर लिया था, उन अनियन को हम इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से करेंगे मिक्स। इसको हल्का सा हमें पिंकिश होने देना है, बिल्कुल हल्का सा इसका कलर जैसे ही चेंज होगा तो हम इसमें पिसे हुए मसाले ऐड करेंगे। तो सभी चीज़ों को हम अच्छे से अनियन में मिक्स कर देंगे। तो देखिए अनियन काफ़ी अच्छे से मिक्स हो चुकी है इसमें। अब हम इसमें ऐड करेंगे पिसे हुए मसाले, जिसमें है सबसे पहले हल्दी powder 1 teaspoon, 1 teaspoon red chilli powder and 1 teaspoon salt. और इन सभी को हम कर देंगे मिक्स और इन मसालों को हम अच्छे से भूनेंगे और थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे जिससे हमारे जो ये मसाले हैं वो भी ना जले और अनियन भी हमारी ना जले। तो ऑयल की क्वांटिटी भी आपको लिमिटेड रखनी है because हमने करेले को भी ऑयल में फ्राई करा है, तो जब हम करेले इसमें ऐड करेंगे तो वो भी अपना ऑयल थोड़ा सा इसमें रिलीज़ कर देंगे। तो देखिए मसाले काफ़ी अच्छे से भुनाई हो चुकी है, मसाला नीचे भी लगने लगा था और जो अनियन थी वो भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो इसमें ऐड कर देंगे हम फ्राई किए हुए करेले और हम इसमें मैं 4 डाल रही हूँ सूखी घर की बनाई हुई खटाई जो कि मैंने कच्चे आम से बनाई है, और थोड़ा सा पानी। अगर आपके पास खटाई नहीं है तो आप इसमें 2 चम्मच अमचूर पाउडर या फिर आप इसमें ऐड कर सकते हैं कच्चे आम जो आते हैं उसे बारीक बारीक कट करके भी ऐड कर सकते हैं। इससे हमारे जो करेले का जो बिटर फ्लेवर होता है वो भी नहीं आएगा। और 1 टीस्पून ऐड की है मैंने इसमें खूब सारा, मतलब 1 टीस्पून पूरा भरकर मैंने ऐड किया है इसमें गुड़। तो गुड़ से इस रेसिपी में बहुत ही यम्मी फ्लेवर आता है और ये करेले बिल्कुल भी कड़वे नहीं लगते हैं। जो लोग करेले खाना नहीं पसंद करते हैं उनके लिए बिल्कुल बेस्ट रेसिपी है। तो देखिए मीडियम फ्लेम पर मैंने इसे 10 मिनट के लिए ढक कर रख दिया था और 10 मिनट बाद जब मैंने इसे खोल कर देखा है तो हमारी रेसिपी बनकर तैयार है। रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और Bell icon को प्रेस करना ना भूलें। फिर से लेकर आऊँगी आप सभी के लिए ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी।